यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, कक्षा पाँच और आठ की परीक्षा कैसे होगी, क्या उसका निर्धारित टाइम टेबल है, कैसे तैयारी करें कि सही तरह से हमारी परीक्षा निर्देश अनुसार संपन्न हो सके, क्या है निर्देश rajyashikshakendra. आज के इस वीडियो में हम ये सब आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं क्या है टाइम टेबल कक्षा 5वीं और कक्षा 8वीं की परीक्षा का, और फिर इसके बाद हम बताएंगे कि क्या है निर्देश rajyashikshakendra भोपाल के। लेकिन इसके साथ ही हम आपको बताना चाहते हैं कि इस बार 5वीं 8वीं की परीक्षा ऑनलाइन कार्यक्रम के सहयोग से होगी, यानी परीक्षा तो कक्षाओं में होगी लेकिन परीक्षा की पूर्व तैयारी जैसे प्रवेश पत्र, मार्कशीट, मूल्यांकन कक्ष, अलॉटमेंट आदि बहुत सारे काम एक ऑनलाइन वेबसाइट के माध्यम से संपन्न होंगे, जिसके लिए हम एक अलग से वीडियो तैयार करेंगे कि वो काम, तकनीकी काम हम कैसे करेंगे। लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं क्या निर्देश हैं और कैसे हम परीक्षा को संचालित करेंगे। यह है मूल्यांकन कार्यक्रम यानी टाइम टेबल 21-22 परीक्षा का समय कक्षा 5वीं के लिए है सुबह 9 बजे से ग्यारह बजकर तीस मिनट तक, और वही समय कक्षा 8वीं के लिए भी है सुबह 9 बजे से ग्यारह बजकर तीस मिनट तक। 5वीं की परीक्षा शुरू होगी 21 मार्च से यानी सोमवार से, और इन दोनों ही कक्षाओं के लिए प्रोजेक्ट कार्य हेतु सभी विषयों की बुकलेट बच्चों को प्रदान करना व विषय शिक्षक द्वारा पूर्ण करने संबंधी आवश्यक दिशा निर्देश प्रदान करना। ये कार्यक्रम होगा 21 तारीख को सोमवार को। पहला पेपर 1 अप्रैल को होगा, शुक्रवार को। कक्षा 5 में ये विषय होगी लिखित प्रथम भाषा यानी विशिष्ट भाषा, हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि। और 4 तारीख को यानी 2 और 3 को कोई भी परीक्षा नहीं है। 4 तारीख को दूसरा पेपर होगा सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि माध्यम के परीक्षार्थी हेतु। 5 अप्रैल को यानी मंगलवार को जो पेपर होगा वो ये है कि लिखित द्वितीय भाषा सामान्य यानी अंग्रेजी या कोई अन्य भाषा। 6 तारीख को जो पेपर है वो है गणित ऑब्लिक संगीत, और ये दृष्टि बाधितों के लिए है। 7 तारीख को लिखित अतिरिक्त विषय यानी सामान्य उर्दू, मराठी आदि का प्रश्न पत्र होगा, और 8 अप्रैल को पर्यावरण अध्ययन का प्रश्न पत्र होगा। और इस तरह से कक्षा 5 की परीक्षाएं 8 अप्रैल को समाप्त हो जाएंगी। अब हम बात करते हैं कक्षा 8 की। इसमें 1 अप्रैल को प्रथम भाषा यानी विशिष्ट हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि सहायक वाचन सहित विषय होंगे। 4 अप्रैल को लिखित सामान्य हिंदी जो कि अंग्रेजी, उर्दू, मराठी आदि माध्यम के परीक्षार्थियों के लिए होगी। 5 अप्रैल को होगा विज्ञान का पेपर। 6 अप्रैल को गणित ऑब्लिक संगीत दृष्टि बाधितों के लिए होगा। सात अप्रैल को होगा तृतीय भाषा यानी सामान्य संस्कृत, उर्दू, पंजाबी, मलयालम आदि भाषाएँ ऑब्लिक चित्रकला मूक बधिरों के लिए। और आठ तारीख को होगा सामाजिक विज्ञान का और नौ तारीख को होगा लिखित द्वितीय भाषा यानी सामान्य अंग्रेजी या अन्य भाषा। तो इस तरह से कक्षा आठ की परीक्षाएँ भी नौ अप्रैल को समाप्त हो जाएँगी। तो ये तो था परीक्षा कार्यक्रम टाइम टेबल कक्षा पाँचवीं और आठवीं का। और और अब बताते हैं निर्देश राज्य शिक्षा केंद्र के क्या है, किस तरह से हम परीक्षाओं को संचालित करेंगे। परीक्षा के लिए राज्य शिक्षा केंद्र का पत्र आया है इक्कीस फरवरी को और पत्र क्रमांक है तेरह बयालीस और ये पत्र मूल्यांकन शाखा से जारी हुआ है और इस पत्र में समय सीमा भी निर्धारित की गई है और प्रति दी गई है जिला शिक्षा अधिकारी को सहायक आयुक्त आदिवासी विकास विभाग, प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान और जिला परियोजना समन्वयक को। इसमें विषय दिया हुआ है पाँचवीं आठवीं की वार्षिक परीक्षा निर्देश वर्ष इक्कीस बाईस। लिखा हुआ है विषयांतर्गत निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 में भारत सरकार द्वारा किए गए संशोधन के अनुक्रम में राज्य शासन द्वारा वर्तमान अकादमिक सत्र इक्कीस बाईस से कक्षा पाँच एवं आठ का वार्षिक मूल्यांकन निम्न अनुसार होगा। और इसमें पहला बिंदु दिया है आरटी एक्ट 2019 संशोधन एवं गजट नोटिफिकेशन के उपरांत प्रदेश में कक्षा पाँच और आठ की परीक्षाएँ यानी कि वार्षिक परीक्षा के रूप में संबोधित की जाएगी। ये परीक्षा एक अप्रैल से नौ अप्रैल की अवधि में संलग्न समय सारणी अनुसार आयोजित की जाएगी। इसे बोर्ड परीक्षा नहीं कहा जाएगा। दूसरे बिंदु में लिखा हुआ है कि अकादमिक वर्ष के अंत में कक्षा पाँच और आठ की नियमित परीक्षा राज्य शिक्षा केंद्र के निर्देशानुसार जिला शिक्षा अधिकारी के नेतृत्व में संपादित कराई जाएगी। तीसरा बिंदु दिया है कि परीक्षा में बैठने वाला कोई बालक परीक्षा में उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा यदि वह सभी विषयों में राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा विनिश्चित किए गए अंक या ग्रेड प्राप्त करता है। कहने का तात्पर्य यह है कि उत्तीर्ण उसी स्थिति में होगा जब वह राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा निश्चित किए गए अंक या ग्रेड प्राप्त करता है। बिंदु क्रमांक चार कुछ इस तरह से है जिसमें पुनः परीक्षा का आयोजन के बारे में निर्देश दिए गए हैं। इसमें लिखा हुआ है कि परीक्षा में बैठने वाला कोई बालक यदि राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा विनिश्चित किए गए अंक या ग्रेड प्राप्त नहीं कर पाता तो उस बालक को विद्यालय द्वारा अतिरिक्त शिक्षण दिया जाएगा और परीक्षा परिणाम घोषित होने की तारीख से दो माह की कालावधि के भीतर उसे उन विषयों में पुनः परीक्षा का अवसर प्रदान किया जाएगा। यहाँ बहुत स्पष्ट है कि यदि कोई बच्चा निर्धारित योग्यता प्राप्त नहीं करता है तो उसे पुनः अवसर दिया जाए और दो महीने की अवधि में उसको परीक्षा देने का भी अवसर प्रदान किया जाए। अगला बिंदु दिया है कि पुनः परीक्षा के मूल्यांकन के उपरांत भी यदि बालक सभी विषयों में अथवा किसी भी विषय में अर्हताकारी अंक ग्रेड प्राप्त करने में सफल नहीं होता तो ऐसे बालक को उसकी अध्ययनरत कक्षा में ही वापस रोका जाएगा। अनुत्तीर्ण बालक को कक्षोन्नति प्रदान नहीं की जाएगी। अगला बिंदु कुछ इस तरह से है कि स्कूल में प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण होने तक किसी बच्चे को स्कूल से निष्कासित नहीं किया जाएगा। बिंदु क्रमांक छः कुछ इस तरह से है कि मूल्यांकन व्यवस्था। विकासखंड अंतर्गत अन्य संकुल केंद्रों को मूल्यांकन केंद्र बनाया जाएगा। संबंधित विद्यालय के प्राचार्य मूल्यांकन केंद्राध्यक्ष होंगे। उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन बच्चों की अध्ययनरत शाला के शिक्षकों द्वारा नहीं किया जाएगा। कक्षा पाँच और आठ के प्रत्येक विषय का पूर्णांक सौ का होगा, जिसमें साठ अंक का लिखित प्रश्न पत्र एवं चालीस अंक का होम बेस्ड प्रोजेक्ट कार्य होगा। अगला बिंदु कुछ इस तरह से है कि बच्चे को वार्षिक परीक्षा में सम्मिलित प्रत्येक विषय में तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना आवश्यक होगा। प्रत्येक विषय की लिखित बाह्य परीक्षा और प्रोजेक्ट आंतरिक परीक्षा में पृथक पृथक तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना आवश्यक होंगे। अगला बिंदु कुछ इस तरह से है कि मूल्यांकन उपरांत वार्षिक परिणाम परीक्षाफल पत्रक का अनुमोदन मूल्यांकन केंद्र प्राचार्य एवं जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा कराने के उपरांत ही परीक्षा फल घोषित किया जाएगा। अशासकीय अनुदान प्राप्त और गैर अनुदान प्राप्त शालाओं के लिए जो निर्देश हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। अशासकीय शालाओं में अध्ययनरत कक्षा पाँच व आठ के विद्यार्थियों के लिए भी उपरोक्त आरटीई संशोधन अनुसार विनिर्दिष्ट कार्यवाही लागू होगी। अशासकीय शालाओं में वार्षिक परीक्षा एवं पुनः परीक्षा का आयोजन एवं प्रबंधन अशासकीय विद्यालय की प्रबंध समिति द्वारा किया जाएगा। अशासकीय विद्यालयों में पाँचवीं और आठवीं की वार्षिक परीक्षा उपरांत रिजल्ट शीट का अनुमोदन संकुल केंद्र प्राचार्य एवं ब्लॉक शिक्षा अधिकारी द्वारा सत्यापन के उपरांत 22 अप्रैल 2022 को परीक्षा फल घोषित किया जाएगा तथा यही व्यवस्था पुनः परीक्षा में भी लागू होगी। और इस तरह का पत्र जारी हुआ है संचालक rajyashikshakendra भोपाल के द्वारा और इसकी प्रतिलिपि विभिन्न स्तरों पर दी गई है। पाँचवीं आठवीं की परीक्षा के संबंध में और भी विस्तृत वीडियोस हम आपको अगले आने वाले एपिसोड में देंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।